So hey guys welcome to the channel और आज इस वीडियो में हम देखेंगे placing मेथड के बारे में। तो placing मेथड बेसिकली क्या होते हैं कि हम किसी भी एलिमेंट को किस किस तरह से Place कर सकते हैं हमारी स्क्रीन में। तो सबसे पहले हमने जो यूज़ किया था Pack, जो हमने फर्स्ट फर्स्ट वीडियो से यूज़ करते आ रहे हैं। तो ये Pack मेथड क्या करता है, ये किसी भी एक साइड पे, मतलब राइट लेफ्ट बॉटम अप, तो ये इन चार में से किसी एक साइड पे फिक्स कर देता है हमारे एलिमेंट को। तो अगर हम इसके अंदर भी कुछ नहीं लिखें तो ये क्या करेगा, ऊपर वाली साइड पे मिडल में Pack कर देगा। जैसे हम यहाँ देख सकते हैं ये मिड में आ रहा है एकदम बीच में। तो यहाँ पे अगर हम जैसे लिखे side is equal to bottom, तो अब यहाँ पे ये क्या करेगा, ये देखेगा साइड कौन सी होनी चाहिए और वो होनी चाहिए बॉटम। तो ये हमारा बॉटम पे Pack कर देगा। देखिए आ गया हेलो वर्ल्ड एकदम नीचे। एंड अगर मैं इसको राइट कर देता हूँ, और ये जो हम लिख रहे हैं कैपिटल में होना चाहिए, ये चीज़ मेन होती है। तो देखिए राइट में आ गया एंड एग्जैक्टली हो गया लेफ़्ट के लिए, तो लेफ़्ट ओके। तो ये देखिए लेफ़्ट में आ गया। तो Pack मेथड क्या करता है कि हमारे एलिमेंट को किसी एक साइड में Pack कर देता है। अब आप उसको नहीं हिला सकते, मतलब जब भी आप स्क्रीन बड़ी छोटी करेंगे तो वो वहीं पर रहेगा। तो ये होता है आपका Pack मेथड। आप भले इसको इसमें भी लगा सकते हैं, इसमें मैं side is equal to bottom कर देता हूँ। तो अभी इसमें क्या होगा, देखिए ये तो हमारा लेफ्ट में आ रहा है और प्रेस में हमारा आ रहा है बॉटम में। So that's how you do it. तो Pack मेथड तो ये हो गया। अब हमारा सेकंड मेथड आता है Place मेथड। तो हम इसकी जगह लिख देंगे Place, यहाँ पर भी वही Place. तो Place मेथड में बेसिकली क्या होता है कि हमारा Pack में हमने देखा वो किसी एक साइड पे Pack कर रहा था, पर Place में हमारा ऐसा होता है हम खुद के कोऑर्डिनेट दे सकते हैं कि नहीं भाई हमको थोड़ा इधर चाहिए या फिर ऊपर चाहिए नीचे चाहिए। तो इसमें हम एक्स और वाई की पोजीशन बता सकते हैं। तो हम जैसे करते हैं x equal to hundred comma y is equal to two hundred. तो अब ये कहाँ पे दिखाएगा कि हमारा जो एक्स है वो हंड्रेड पे हो, वाई टू हंड्रेड पे हो। तो हम जब रन कराएंगे तो देखें ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बीच में दिखा रहा है, क्योंकि ये देखिए एक्स यहाँ से हंड्रेड हो गया एंड वाई है टू हंड्रेड। तो अब जब हम इसकी वैल्यू चेंज करते हैं, इसको थ्री हंड्रेड कर देते हैं, तो देखिए नीचे आ गया। तो Place मेथड में हमारे पास पूरी फ्रीडम रहती है कि हमको कहाँ पे अपना एलिमेंट रखना है। हमको खाली बस उसको कोऑर्डिनेट बताने होते हैं कि भाई हम यहाँ पे इतनी दूरी पे यहाँ से रखना चाहते हैं, ऊपर से इतनी दूरी और साइड से इतनी दूरी। तो जो मोस्टली काम आता है वो Place ही आता है, क्योंकि हम इसमें आराम से खुद के हिसाब से एलिमेंट इधर उधर कर सकते हैं जैसा भी हमको चाहिए। सो सेम मैं यहाँ पे भी करके दिखा देता हूँ। X is equal to ten मान लीजिए and y is equal to fifty. तो देखिए यहाँ पे x इक्वल टू टेन जो कि बहुत कम होता है, इसलिए यहाँ पे इतनी सी जगह है। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं आप y is equal to fifty है और ये हमारे जो हमने कोऑर्डिनेट दिए थे। तो Place मेथड यही होता है कि हम अपने कोऑर्डिनेट डाल सकते हैं और इसमें हमको पूरी फ्रीडम होती है। तो ये एक अच्छा तरीका है। एंड थर्ड तरीका आता है हमारे पास ग्रिड तरीका, मतलब ग्रिड मेथड। तो हम यहाँ करेंगे ग्रिड, यहाँ पर भी हम कर देते हैं ग्रिड।
तो अब ग्रिड बेसिकली क्या होता है, जैसे आप नाम से बता सकते हैं, ग्रिड का मतलब होता है एक टेबल। तो जैसा एक टेबल में आपने देखा कॉलम्स होती हैं, रो होते हैं, तो वैसे ही सेम होता है। तो पहले हम देखेंगे row is equal to zero and column is equal to zero. तो फिर हम यहाँ पे भी दे देते हैं, काम करते हैं row is equal to one comma column is equal to zero. तो अब यहाँ पे क्या होगा, चलो देखते हैं। तो हम जब इसको रन कराएंगे तो देखिए इसने हमको दे दिया क्या, row zero and column zero, यानी फर्स्ट रो का फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट बॉक्स, यानी सेकंड रो का फर्स्ट बॉक्स। तो रो वन यहाँ पे इंडेक्स जीरो से शुरू होता है, तो हम फर्स्ट सेकंड में आप कंफ्यूज मत होइएगा। सो दैट्स हाउ कि हमारी ग्रिड कैसे होती है। अब मान लीजिए हमको इसको साइड बाय साइड लाना, तो हम यहाँ ये कर देंगे वन। तो अब हम जब रन कराएंगे तो आपने देखा ना कि ये यहाँ से उठ के यहाँ पे आ गया। तो बेसिकली ग्रिड ऐसी होती है कि ये हमारा एक कॉलम है, ये हमारा सेकंड कॉलम है, फिर ये हमारा एक और है, यहाँ पे एक और होगा। ऐसे हमारे अनलिमिटेड कॉलम होते हैं, हम जितने चाहे उतने बना सकते हैं, इनकी कोई लिमिट नहीं होती। सो फॉर सपोज हम इसकी कॉपी कर लेते हैं जिससे हमको और भी widgets मिल जाए। तो हम यहाँ कर देते हैं text two, text two and then button two कर देता हूँ मैं इसको। तो अब जब हम इसको रन करेंगे, अच्छा पहले मैं इसकी रो चेंज कर देता हूँ, नहीं तो वो गड़बड़ हो जाएगी। तो अब जब हम इसको रन करेंगे तो देखिए इसमें क्या हुआ, ये इस अब आपको एक टेबल जैसी लग रही होगी जिसमें ये एक कॉलम है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा। तो बेसिकली ग्रिड में यही होता है कि ये एक टेबल बना देता है और फिर हमको खाली उसमें टेबल में कॉलम्स में हमारे एलिमेंट भरने होते हैं, हमारे जितने भी एलिमेंट्स हैं। तो ये आपका ग्रिड मेथड होता है। और इसमें दो फीचर और होते हैं, एक होता है पैड एक्स और एक होता है पैड वाई। तो पैड एक्स सपोज मैं कर देता हूँ इसमें टेन एंड यहाँ पे इसको कर देता हूँ ट्वेंटी। तो पैड एक्स और पैड वाई क्या होते हैं, तो ये होते हैं हमारी पैडिंग होती है। तो अभी जब हम इसको रन करेंगे तो देखिए अब आपको यहाँ गैप दिख रहा होगा थोड़ा दोनों प्रेस मी के बीच में, तो और यहाँ पे हेलो वर्ल्ड और प्रेस मी के बीच में। तो पैडिंग क्या होती है कि जो हमारा एलिमेंट है उसके साइड से वो थोड़ा थोड़ी गैप दे देता है जो नेक्स्ट एलिमेंट है, मतलब थोड़ी सी मार्जिन टाइप का, जिससे वो अलग अलग रहें। तो अब आप इसको क्लियरली देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे इसका ये वाला बॉर्डर है और ये हमारा दूसरा बॉर्डर है। तो हम यहाँ पे आराम से इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं अलग अलग। तो ये बेसिक हमारे तीन मेथड होते हैं। पहला होता है हमारा Pack, जिसमें हम साइड में Pack करते हैं। दूसरा होता है Place, जिसमें हम अपने कोऑर्डिनेट डालते हैं। एंड देन आता है हमारा ग्रिड, जिस टेबल्स में हम एलिमेंट्स को रखते हैं। सो आई होप आपको समझ में आया हो वीडियो। Thanks for watching, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना। बाय।
Everything changes.